आज हम आगे अपनी सीरीज में कॉंटिन्यू करने जा रहे हैं लुइस ओक्टैट थियोरी हो ठीक है जैसे कि हमने कल किया था कि जो बॉंड फोर्मेशन होती है वो क्यों होती है अपनी सीरीज में सबसे पहले बॉंड फोर्मेशन के बारे में जो एप्रोच दिए थी वो कोशल लुइस अप्रोच आई थी जिसने रीजन बताया था कि बॉंड फोर्मेशन क्यों करते हैं एटम्स ठीक है तो अब हम अगर लुइस ओक्टैट थिए थिए अप्रोच अप्र तो उसने हमें क्या बताय था इसके according क्या होता है according to this theory according to this theory कोई भी मतलब की species होती है any species undergo bone formation अंडर्गो बोन फोर्मेशन तो कम्प्लीट इट्स ओक्टेट ठीक है तो इस theory के according में लुइस ने में क्या बताय था कि कोई भी जो species है वह कोई भी element या atom है वह bond formation क्यों करेगा to complete its octet अपने octet को complete करने के लिए वह bond formation करता है अब octet का क्या मतलब है यहां पर octet कैसे complete होता है अगर हम periodic table के बाग करें तो पूरी periodic table के अंदर सबसे जो stable electronic configuration होती है वह हमारी किसकी होती है noble gases तो पहले इसको देख रहते हैं कि stable electronic configuration किन क्यों होती है noble gases की noble gases कौन कौन सी हमारी पास helium, neon, argon, krypton, xenon, radon ठीक है तो यहां पर जो होता है यह stable noble gases क्यों बोलते हैं इनको हम क्योंकि इनका जो होता है वह octet complete होता है except helium helium की case में क्या होता है उसका duplet complete होता है ठीक है बाकी सारी gases की case में उसका octet complete होता है तो कोई भी जो element है वह अपने आपको stable करने के लिए क्या करेगा वह nearest noble gas configuration को achieve करता है that's why वह nearest noble gas configuration को achieve करने के लिए वह bond formation करता है दूसरे element के साथ ठीक है अब जो यह noble gases होती है वह bond formation क्यों नहीं करती है क्योंकि उनको नीड़ी नहीं है तूसरे element के साथ अपने आपको bonding में participate कराने लिए क्योंकि already ही वह उनका octet complete होता है helium के case में duplet complete होता है तो इसलिए वह bond formation participate नहीं करती है इसलिए इन gases को inert gases भी बोलते है inert gases भी बोलता है noble gases को क्योंकि bond formation नहीं करती है ठीक है अब क्या होता है जो वह सारे species होती है वह अपने octet को complete कर लेती है लेकिन इस रूल की भी कुछ limitations है वह सारे compounds के आगी जाके यह उस case में अलगए बर्द हो हमें क्या देखने को मिलता है incomplete octet होता है कई compounds का या फिर more than octet मतलब octet से ज्यादा electrons आजाते हैं उनके पास फिर्स प्रेकर हम बात करें तो ऐसे compounds जिनका octet जो होगा complete होगा heavy, complete, octet ऐसे compounds जिनका octet complete होगा for example CH4 अगर हम CH4 की बात करें तो यहां पर एक बात हो जब हम कभी भी bone formation की बात होती है तो हमेश्य क्या होते हैं जो valence cell की electrons होते हैं वही bond के participate करते हैं अगर हम valence electrons की बात करेंगी valence electron कोन से होते हैं तो valence electron लेठो जैसे हम sodium की बात कर रहे है sodium का atomic number कितना होता है 11 ठीक है अगर हम इसके electron configuration की बात करें तो क्या हो जाएगी है 281 तो जो यह आप जो इसले के जो एलेक्ट्रों से होते हैं आप जो से हमारे बॉन प्रमिश्य करते हैं जो दिखाते हैं लुइस ने जो उपमन के अपनी आपक्षोई के अंदर बताए थे सिंबल के द्रों उसने समझाया था तो उसने भी वापि वैलेंस एलेक्ट्रों की भात की थी ठीक है अगर हम यहां पर देखे तो कार्बन के पास बैंस याल में कितने एलेक्ट्रों तो फॉर फॉर क्लस से 985 में सब्सक्राइब का दुरांशने देखे Anywaysfilm के था टॉल करेंगे थीकी अपने लेक्स नेरीक्ट्रों को हो ड़ते हैं कने लिए जान को लिए होनी अस्येंद किम्पांट क्या हुआ आवरे पास कम्प्लेट औरे डिर सबसक्राइब में को ने किके हो रिएने का और नेक्स्ट आएगा हमारे पास, भी इंकम्प्लीट ओक्टेट, ऐसे कमपॉंट जिनका ओक्टेट कम्प्लीट नहीं होगा, जैसे एक्जाम्पल देखिया हम, यापफरी, बीएफरी, वि इसका ओक्टेट कम्प्लीट नहीं है, यापफरी, एक्टरों कमप्लीट नहीं है, यापफरी, सैम ऐसे एक्टाम आएगा हम, होते हैं 3 plus chlorine के पास chlorine से कितनी अप्रोन आएगे 3 तो यहां पर कितने होगे 6 ठीक है तो ऐसे compound जिनका octet होगा वह complete नहीं होगा तो ऐसे compound को हम क्या बोलेंगे हाइपोवलेंट है कंपॉंड है तो यह भी यह कंपॉंड हमारे ऐसे हैं जो octetool को फोलो नहीं करते हैं हाइपोवलेंट कंपॉंड यहां फिर इनकों एक और नाम बोल सकते हैं सब्लेंट कंपॉंड यहां फिर हम इसको बोल सकते हैं इलेक्ट्रोंड डेफीशेंट अब बोल सकते हम इनको understood next हम देखते हैं थार्ड हमारे कौन से टाइप हो जाएगी थार्ड हमारी पास टाइप आती है having more than octet एसे compound जिनका octet से ज्यादा electrons उनके पास present होगे अगरा मैं example की बात करें for example SF6 अगरा मैं SF6 की बात करें तो sulfur ketomic number कितना होता है हमारे पास 16 तो इसके automation आपने कितने electron हो देंगी 6 प्लस यापर 6 आएंगे फ्लोरीन से तो टोटल कितने electron होगे 6 6 12 electrons होगे इसके पास ठीक है ऐसे हम बात करें PCL 5 PCL 5 की अगर हम बात करें 5 पोस्फोरस से आएंगे 5 ख्लोरीन से आएंगे ग्रोटल कितने electron होगे 10 electrons तो ऐसे केसी में भी ओक्टेट रूल हमारा क्या हो जाएगा वोलेट हो जाएगा ओक्टेट रूल फोलो नहीं करेंगे यह कंपाउंस भी तो इन कंपाउंस हो जिनके मोर देन ओक्टेट होते हैं उन कंपाउंस हम बोलते हैं है पर वेलेंट कंपाउंड छीकें तो ओक्टेट रूल दो कंडिशन में फोलो नहीं होता है है फ़ेलेंट कंपाउंड के सर्ट और second is hypervalent compound के case में तो फिर ऐसे compounds के लिए हम क्या कर देंगे hypervalent compound के लिए तो ऐसे cases में हमारे पास एक Suzanne's चोहरी आती है सुजायन की जो ठोड़ी थी उसने क्या बोला था मैं basically यह जो ठोड़ी थी वो supporter थी हमारी octet ठोड़ी की this theory is the supporter of octet theory यह theory जो थी वो octet theory की क्या थी supporter थी उसी नहीं मतलोगी वैसे तो octet tool हमारा वोइलेट नहीं होता है most of the cases में लेकिन जब कभी हमारे पास hypervalent species का case आजाता है तो वहां पे हमारी जो octet theory है वह वहां पे वोइलेट हो जाती है तो वहां पे फिस्यूजन नहीं अपनी octet theory के सपोर्ट में ही अपना कुछ suggestion दिया था उसने क्या बोला था कि जो जैसे हमारा पी पी सेल वाइक कह से एगारएอग्यक पीसियल 50 भात करें तो आइंश बताएं पीसियल 50 को लेंक अगरें को फिशल कारें तो कैसे होगी आप हमारे पास force di force force li ak homocyal में कितने कि लेक्टों दो कि 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ठीक है, ऐसे ही हम जगिन ख्लोरिन दो रहेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, सेम ऐसे ही, इस ख्लोरिन कि लेक्टों दो रहेंगे हम, अब यहां पर होता क्या है, अब यह क्लोरिन को एक लेक्टों की रिक्वाइर्मेंट है, तो क्या करेगा, फोस्फोरस से लेक्टों एज़े, शेर कर लेगा, सेम ऐसे ही सारे क्लोरीन इलेक्ट्रों को क्या कर लेंगे शेर कर लेंगे उपने अप्लेटों क्या कर लेंगे कम्प्लीट ठीक है लेकिन अब हम फोस्फरस की बात करें तो फोस्फरस यां पर क्या हो जाएगा अगर वो एक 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 एलेक्ट्रों क्लोरीन से शेर करेंगा तो मैं क्या हो जाएगा ताव अगर फॉस पॉर इन ख यहाएं और तो तो यह क्या नहीं हो रहा है तो साफ केस की ने क्या दगा कि उसर्ट केस में जो डशेंन से बीच में वह疫 rain को मतलव इयर को ऊण सिसे इसने सब्सक्राइब कहा सी फैसे होती है अब कि anchors के जो कलोडी सब्いき pulling गरिंग ईसको एसे डिखाएंगे लेकिन जो सब्सक्स प्रहसा हाफ है से रम पीड़ है पर ठीक है हाले डॉनेर कें ऐसे इसे की से तरफ यह तरफ यह उतर यह है और इसे हम Hide High सबते हैं चें़ क्लॉरी और यह पर यह वह कहलें काम संजkay की है में हम और फोर्नgem फोर्मिशन नियुत T आथ यह हमारी प्रास तो यहां पर आप जो शेरिंग होगी वो क्लोरीन तो शेर गरेगा अपने फोस्फोरस के साथ लेकिन फोस्फोरस नहीं करेगा यहां पर आप यहां पर आप फोस्फोरस लेक्ट्रों काउंट गए वो जो सिंगलेट बोन की जो एरो आज़ी है वो हमेश्चा डोनर से असेप्टर की दरफ आईगी डोनर यहां पर फोस्फोरस है उसने टोलिंग टोनेट किया है तो ऐसे उसके हम एरो को शो करेंगे हाफ एर्डिट एरो से उसको शो करते हैं ठीक है तो यह केस क्लियर होगी हमारा कि जब ऐसे केसी अगर हमारे पस आ जाते हैं जिनके अंदर मतलब कि ओक्टर टूल फोलो नहीं होता है हाइपरवलेंट स्पीचीज के केस में, वहाँ भी फिर हमारा सिंग्लेट जोरी के कुल सर्ट लगते हैं